नमस्कार। pakistan में एक ऑडियो क्लिप ने बड़ा हंगामा मचाया है। ये ऑडियो क्लिप है साकिब निसार का, जो कि pakistan के Former Chief Justice हैं और जो उस क्लिप में एक्सेप्ट कर रहे हैं कि army as an institution judiciary को डिक्टेट करती है कि जजमेंट क्या देना है। मैं आपको पूरा ट्रांसक्रिप्ट सुनाऊंगा। ये ट्रांसक्रिप्ट ट्विटर पे अवेलेबल है, यूट्यूब पे अवेलेबल है। अ, ये, ये ट्रांसक्रिप्ट या मीन्स ये, ये ऑडियो क्लिप बहुत ही, बहुत ही ख़राब सी ऑडियो है। उस ऑडियो में बहुत सारे, अ, डिस्टर्बेंस आ रहे हैं, लेकिन मैं आपको पूरा ट्रांसक्रिप्ट के साथ बताऊंगा कि उन्होंने क्या बोला है और कैसे हुआ होगा Kulbhushan जाधव का ट्रायल, किस तरीके से जुडिशरी को मैनिपुलेट किया जाता है pakistan में और किस तरीके से आर्मी अपने ऑर्डर्स लिखवाती है। ये मैंने पहले भी एक वीडियो बनाया था, उसमें ये बताया था कि वहाँ पे आर्मी अपने ऑर्डर्स लिखवाती है और इस बार ये प्रूफ के साथ मैं आया हूँ कि आर्मी ऑर्डर्स लिखवाती है। और ये सुप्रीम कोर्ट की बात कर रहे हैं चीफ जस्टिस कि सुप्रीम कोर्ट को कैसे ऑर्डर्स दिए गए आर्मी की तरफ से, और सुप्रीम कोर्ट चीफ जस्टिस ना माने, ठीक है, अगले दिन गोली लग जाएगी, ख़त्म। या आर्मी ऑल पावरफुल है, पता नहीं क्या करवा दे, बच्चे उठवा दे, क्या करवा दे, क्योंकि ऐसा ही भी उसके हाथ में। तो वो साकिब निसार सर, अ, फाकिब, अ, निसार जो हैं वो बोल रहे हैं एक अपने किसी दोस्त को कि ये ये हुआ है। इस ऑडियो में उन्होंने जो सबसे पहला सेंटेंस बोला है वो ये है, unfortunately there is an institution that dictates judgments. एक दोस्त को बोल रहे हैं कि एक इंस्टीट्यूशन है जो कि जजमेंट्स डिक्टेट करता है। और उन्होंने ये भी बोला, in this case we will have to penalise मियाँ साहब, मतलब इस केस में हमें नवाज शरीफ को सज़ा देनी है। डिक्टेशन आई है ऊपर से, जुडिशरी जो केस सुन रही है, वकील जो बोल रहे हैं या दोनों के दोनों लोग, अ, एक्यूज जो बोल रहा है उसको नहीं सुना जाएगा, वहाँ से पहले से आ गया है ये जजमेंट देना है। अब के मुकदमा जो लड़ा गया है पूरा बर्बाद है, पूरा झूठा मुकदमा लड़ा जा रहा है। इसका मतलब जब पहले से जजमेंट लिखा हुआ है उसके बाद आप कोर्ट, कोर्ट में कुछ भी बोलते रहिए, जजमेंट तो हाथ में पहले से है, मुझे यही देना है, वो कितना अपनी बेगुनाही का सबूत दे दे। उसके बाद जनाब ये Former Chief Justice बोल रहे हैं वी शैल ब्रिंग खान साहब, ये इंस्टीट्यूशन ने बोला उनसे, मतलब, अ, आर्मी के लोग जो कि चीफ जस्टिस से बात कर रहे थे उन्होंने बोला वी शुड ब्रिंग खान साहब। ये उस समय की बात है जब Imran khan, जब, अ, नवाज शरीफ ने अपनी कुर्सी से रिज़ाइन किया था और रिज़ाइन करने के बाद उन्हीं की पार्टी का एक और आदमी प्राइम मिनिस्टर बन गया था। अभी खान साहब का कोई पिक्चर में नहीं थे, खान साहब अपोजिशन लीडर थे, जीते नहीं थे, प्राइम मिनिस्टर नहीं बनते। We should bring, we shall bring Khan साहब।
उसी समय डिसाइड हो चुका था कि खान आएंगे। इससे ये भी पता लगता है कि कितने फ्री एंड फेयर इलेक्शंस होते हैं pakistan में। पहले से डिसाइड हो जाता है कि रिजल्ट्स ये हैं, अब वोटिंग आप करते रहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, वोट जिसको भी डालेंगे काउंटिंग हमारे हाथ में पहले से है। आई आगे आइए, आगे बताता हूँ आपको। रिगार्डलेस ऑफ मेरिट, ये, अ, Former Chief Justice बोल रहे हैं फ़ोन कॉल पे, और इस फ़ोन कॉल की अभी और भी बताऊंगा, इस फ़ोन कॉल की, अ, जांच भी हो चुकी है। Uh, regardless of the merit, we will have to do it even to his daughter. Regardless of the merit, हम उनकी बेटी को भी सजा देंगे, केस का मेरिट हो या ना हो, हम सजा देंगे। ये चीफ जस्टिस कितना मजबूर है एक चीफ जस्टिस ऑफ pakistan, उसको जिसने पूरी ज़िंदगी जुडिशरी में बैठा दी, रिटायरमेंट के करीब खड़ा है, पूरी ज़िंदगी उसने लोगों को न्याय दिया, कितना मजबूर है कि वो अपनी मर्ज़ी से और सबूतों के आधार पर न्याय नहीं दे सकता। नवाज़ शरीफ और उसकी बेटी को जेल भेजना है, ये ऊपर से बता दिया गया था। अब वो केस पूरा सुनेगा, उसकी आत्मा अंदर से कुछ बोलेगी और वो लिखेगा कुछ, क्योंकि उसे ऊपर से बता दिया गया। अब उसके बाद दूसरे आदमी ने ये बोला, जो कि उनके कुलीग थे शायद, उन्होंने बोला but in my view his daughter does not doesn't merit a case. उनकी बेटी पर, नवाज शरीफ की बेटी पर कोई केस बनता ही नहीं है। तो चीफ जस्टिस साहब बोले यू आर एब्सोल्युटली करेक्ट, आप बिल्कुल सही बोल रहे हैं, कोई केस नहीं बनता है। I did talk to my friends, chief justice बोल रहे हैं, I did talk to my friends, मतलब वो दोस्त जो कि उनके और आर्मी के बीच में बातचीत करा रहे थे। I did talk to my friends that something should be done, यही काम होना है, मैंने अपने दोस्तों से बात की थी, यही काम होना है, but they did not agree, मतलब आर्मी के लोग, आर्मी के करीबी बात माने नहीं, उन्होंने यही बोला कि ये काम होना है। जुडिशरी को बोल दिया गया कि इस आदमी को सज़ा देनी है तो देनी है, कैसे भी दीजिए आप। फिर उसके बाद there will be no independent judiciary, ये बोला Former Chief Justice ने। कितना मजबूर चीफ जस्टिस था जो खुद मान रहा है कि इंडिपेंडेंट जुडिशरी नहीं रह जाएगी। एनीवेज, ये, ये ऑडियो दो महीने पहले लीक हुआ था और इसके उस समय इसको कोई सच नहीं मान रहा था। <clears throat> उसके बाद America की एक कंपनी है गैलेट डिस्कवरी, वहाँ पे इसको भेजा गया। उन्होंने चेक करके बताया कि ये, आ, ये जो ऑडियो है इसमें कोई काट छांट नहीं की गई है, बिल्कुल सही ऑडियो है और असली ऑडियो है। और ये भी बताया उन्होंने कि इस ऑडियो को, ये, ये इस ऑडियो में जो कुछ बोला जा रहा है वो एक्चुअल में ओरिजिनल आवाज़ें हैं। साथ में ये जो कंपनी है ये America की कोर्ट्स के लिए ऑडियो को टेस्टिफाई करती है, ऑडियोज़ को चेक करती है और उनका कंफर्मेशन देती है कि ये ऑडियो सही है या गलत है। अब आगे, अब बात करते हैं हम कुलभूषण जाधव के केस की। ये तो पता लगा कि जुडिशरी कैसे काम करती है। जुडिशरी जो है बहुत ही फ्रॉड काम कर रही है under the pressure of army. ये हमारे लिए क्या, हमारा तो एक कुलभूषण यादव फंसा है, वहाँ तो इतने सारे फंसे हैं, नवाज शरीफ खुद फंसे हुए हैं, जरदारी और कितने सारे फंसे हुए हैं। आर्मी अगर ऐसे ही फंसाती चली जाएगी, अरे केस चलाते तो चलाते ना यार अपने पापा जॉन्स के मालिक के पर, असीम बाजवा पे चलाते, हम भी देख लेते कितना चला रहे थे। आपके मेजर जनरल्स पे जिनके ऊपर उनको तो बहुत क्लीन चिट देने के लिए प्राइम मिनिस्टर सीधे बंदूक, प्राइम मिनिस्टर के जितने गार्ड्स हैं वो सारे आर्मी के ही तो है ना, वो वहीं से बंदूक घुमा देते होंगे कि बोल क्या करना है, तो वो आके क्लीन चिट दे गई। आर्मी के किसी आदमी पे केस चलते हुए देखा। अभी अभी वो पेशावर वाले मामले में, पेशावर अटैक वाले मामले में Imran khan को बुलाया, सुप्रीम कोर्ट ने बुलाया और बोला कि फॉर्मर आर्मी चीफ पर केस चलाइए। और Imran khan से उसके बाद पूछा गया क्या क्या फॉर्मर आर्मी चीफ पे केस चलाने चाह रहे हैं? Imran khan ने सिर हिला दिया, नहीं डालने वाला हूँ, नहीं करने वाला हूँ। फॉर्मर आर्मी चीफ पे केस चलाने के नाम पे इतना डर गए Imran khan, पहली चीज़। दूसरी चीज़, कितनी मजबूर है वो वो आ, सुप्रीम कोर्ट जो कि इस केस को सुओ मोटो नहीं उठा सकती थी। हमारी देखिए कितनी सुओ मोटो उठाती हैं, पॉल्यूशन उठा लिया, हमारी तो पचास सुओ मोटो उठाती हैं, सिर्फ अखबार पढ़ के हमारे जजेस उठा लेते केस को अगर पब्लिक इंटरेस्ट का है तो। उधर पब्लिक इंटरेस्ट के केस के लिए वो प्राइम मिनिस्टर को बुला के बोल रहे हैं कि केस फाइल करो, सुओ मोटो पांच नोटिस भेजने थे, अपने आप सामने सारे आ जाते हैं। हमारे यहाँ तो सुओ मोटो दस को भेजा जाता है, हमारे तो सुओ मोटो इतने होते हैं कि आप हैरान हो जाएंगे, या तो प्राइम मिनिस्टर तक को बुला सकते हैं वो। हमारे तो चीफ जस्टिस, हमारे तो जजेस ऐसे हैं। ये सारी चीज़ें कितनी मजबूर सुप्रीम कोर्ट है जो कि किसी और से बोल रही है केस चला हम देखेंगे। खैर एनीवेज इस पे आगे चलते हैं। इनके केस जो है ये अप्रैल 2017 में कुलभूषण यादव को मौत की सज़ा सुनाई गई थी। मार्च 2016 में कुलभूषण यादव पकड़े गए और उसके बाद ये 3 मार्च 2016 को पकड़े गए। 25 मार्च को pakistan ने माना कि ये पकड़े गए हैं, 22 दिन बाद। और 22 दिन बाद क्या तीन हफ्ते से ज़्यादा का टाइम इन्होंने लिया क्यों बताने में, क्या कर रहे थे इतनी देर तक, किसकी कस्टडी में थे और कौन टॉर्चर कर रहा था और क्या-क्या स्टेटमेंट्स उस समय लिए गए जो कोर्ट में प्रोड्यूस किए गए। आपने तो बताया ही नहीं ना, अंदर रख करके आप कुछ कुछ बुलवाते रहे, क्या पता नशा दे के बुलवाया है, क्या पता टॉर्चर करके बुलवाया, हमें क्या पता, सामने आया नहीं कुछ। और वो भी एडिटेड टेप्स आ रही हैं सामने, ये एक क्लीन फुटेज नहीं आ रही है। उसके बाद pakistan ने छुपाए क्यों रखा, तीन हफ्ते क्यों छुपा के रखा, पाँच दिन, छः दिन, सात दिन में आपको बता देना चाहिए था। नहीं, इनके खिलाफ कुलभूषण यादव को तीन हफ्ते छुपा के रखा। उसके बाद जो इन्होंने ये पब्लिक में बताया है वो 25 मार्च को बताया है। 25 मार्च के बाद 8 अप्रैल को एफआईआर की गई। 25 मार्च से 8 अप्रैल, मतलब एक महीने से ज़्यादा टाइम लिया एक आदमी को जब पकड़ा है और जब एफआईआर की उस इस इसके बीच में एक महीने से ज़्यादा का टाइम है। ऐसा क्यों हुआ? 25 मार्च को अगर आपने डिक्लेयर कर दिया था, सब मान लेते 26 को हो जाती एफआईआर, 27 को जाती, 28 को जाती, पहली प्रिलिमिनरी एफआईआर होती, उस, उसमें आगे आप डिटेल डाल देते, चार्जशीट में सारी डिटेल्स डाल देते। इतना टाइम एफआईआर में क्यों लगा इन्हें? ये इसका कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है pakistan के पास कि इतना टाइम हमें क्यों लगा, बस लगा तो लगा। खैर 2018 में 23 अगस्त शाह महमूद कुरैशी ने बोला कि हमारे पास पूरा एविडेंस है कुलभूषण यादव के खिलाफ। फिर उसके बाद उन्होंने लंदन में यही बात बोली। जब ये international international court of justice पहुंचे तो वहां इन्होंने बोला कि एक ये कुलभूषण यादव एक हुसैन मुबारक पटेल के नाम से एक फर्जी पासपोर्ट बना के आया था, जो कि ओरिजिनल पासपोर्ट है जिसकी हमने टेस्टिंग करा ली है यूके से, और यूके की कंपनी ने बोल दिया है कि ये ओरिजिनल पासपोर्ट है। ये पासपोर्ट जो था अगर रिकवर हुआ था तो दिखाया जाए, अभी तक दिखाया नहीं है किसी को। मिलिट्री कोर्ट में एक जनरल ने अपनी जेब से निकाला, दूसरे जनरल ने अपनी जेब में डाल लिया। वो जज को भी दिखाया गया कि नहीं, उसका भी कोई सबूत नहीं है। ये था भी कि नहीं, इसका भी कोई सबूत नहीं है। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में ही दिखा देते, मान जाते कि हाँ फेक पासपोर्ट पे आया था, या वो फेक था भी कि नहीं, ये असली था। आप तो असली क्लेम कर रहे हैं ना, आप बोल रहे हैं कि यूके की कंपनी ने बोला, तो एक बार चेक कर लेते। दूसरी चीज़, इंडिया ने भी कुछ ऐसा ही बोला। इंडिया ने बोला कि इनके पास कोई पासपोर्ट है ही नहीं, ये झूठ बोल रहे हैं। पासपोर्ट होता तो दिखाते, एक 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 स्कैन कॉपी, पता नहीं किस पासपोर्ट की, वो फोटोशॉप पे बनाई हुई है या एक फर्जी पासपोर्ट आपने खुद बना करके डाली है, पता ही नहीं, स्कैन कॉपी दिख रही है, ओरिजिनल पासपोर्ट तो दिख ही नहीं रहा कहीं पे। चलिए मान लेते हैं, अगर यूके की किसी कंपनी ने इसको चेक किया है तो उस कंपनी की रिपोर्ट ही दिखा देते, वो रिपोर्ट भी नहीं दिखाई गई। चलिए मान लेते हैं। फिर उसके बाद इंडिया ने यह भी बोला कि कोई एस्पियोनाज यानी कि कोई जासूसी का चार्ज तो इस पर बनता नहीं कुलभूषण यादव पे, और कोई प्रूफ भी नहीं है, और उस कोर्ट को हम विश्वास नहीं कर सकते जो, जो को, जो कि एक मिलिट्री कोर्ट होके सिविलियंस पे केस चला रही है, उस कोर्ट पे क्या विश्वास कर सकते हैं। इनफैक्ट ये पहले भी हुआ था, ये पहले भी उन्होंने पूछा था कि मिलिट्री कोर्ट इंडिया के ऊपर pakistan ने आरोप लगाया कि हमारी अदालत की तौहीन की गई है, हमारी अदालत को कैंगरू कोर्ट बोला है, यानी कि मतलब ऐसी कोर्ट जिसको चार आदमी, कोई लीगल उसका वो नहीं है, प्रोविज़न नहीं है, कोई लीगल उसके पास लीगल पावर्स नहीं है, मिलिट्री कोर्ट के लिए बोला था। तो इंडिया ने बोला कि हमने ऐसा कभी नहीं बोला, लेकिन आपकी और हमारी मिलिट्री कोर्ट्स को आप कंपेयर नहीं कर सकते, क्योंकि हमारी मिलिट्री कोर्ट्स सिविलियंस पे केस नहीं चलाती, आपकी मिलिट्री कोर्ट्स चलाती हैं, आपकी मिलिट्री कोर्ट्स देखें। अच्छा, दूसरा उसके बाद आ, उन्होंने, pakistan ने, ये ये चीज़ जो मैं बोलने जा रहा हूँ ये पाकिस्तानी जर्नलिस्ट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। pakistan ने इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में एक इंडियन मीडिया खबर दिखाई, जिस मीडिया खबर पे लिखा था कि इंडियन स्पाई Kulbhushan जाधव, उन्होंने दिखा दी। तो हमारे यहाँ से हरीश साल्वे साहब गए थे, बहुत ही काबिल आदमी, और सिर्फ एक रुपया लिया उन्होंने। पाकिस्तानी लॉयर जो वहाँ गए थे उसकी तरह उन्होंने इतना बोरा भर के पैसा नहीं लिया, सिर्फ एक रुपया लिया, अपने खर्चे से गए, अपने खर्चे से आए और वहाँ से काम किया। उन्होंने बोला कि इंडिया में जर्नलिज्म जो है, जर्नलिस्ट जो है, हमारी मीडिया जो है इतनी फ्री एंड फेयर है कि वो pakistan, वो गवर्नमेंट के वर्जन के खिलाफ भी बोल सकती है और बोलती है। वो जिसने ये लिखा है उसका पर्सनल ओपिनियन होगा, गवर्नमेंट का ओपिनियन ये नहीं है, और हमारी मीडिया फ्री एंड फेयर है। बिल्कुल प्रूव हुआ, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में प्रूव हुआ कि जो ये लोग बोलते हैं गोदी मीडिया, गोदी मीडिया और मोदी ने खरीद रखा है और ये वो, वहीं पे आपकी गवर्नमेंट खुद बता के आई है कि इंडियन मीडिया इंडियन गवर्नमेंट के स्टैंड के खिलाफ बात करती है। खैर एनीवे आगे चलते हैं। अब जहाँ तक बात ये कि 2019 जुलाई में इसका जजमेंट आया, और जजमेंट क्या था, उन्होंने बोला कि आप इस डेथ सेंटेंस को रिव्यू कीजिए। डेथ सेंटेंस को रिव्यू करने का मतलब तो डेथ सेंटेंस से इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस भी खुश नहीं था, और साथ में उन्होंने ये भी बोला कि काउंसलर एक्सेस ग्रांट दिया करना चाहिए, और काउंसलर एक्सेस तो खैर उन्होंने तो वो अनरिस्ट्रिक्टेड तो देने के मूड में नहीं है, और इंडिया अनरिस्ट्रिक्टेड मांग रहा है। तो ये थी असलियत। जब सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस खुद बोल दे कि मुझे ऑर्डर्स आ रहे हैं, तो एक मिलिट्री कोर्ट की क्या हैसियत है? मिलिट्री कोर्ट क्या कर सकती है? मिलिट्री तो आर्मी के अंडर ही काम करती है ना मिलिट्री कोर्ट। उधर से एक फ़ोन आ गया होगा आर्मी चीफ के जो पीए है उसके भी पीए ने कॉल कर दिया होगा कि सजा दीजिए, फांसी की, फांसी की हो गई होगी। जब जब आप चीफ जस्टिस को धमका सकते हैं, जब आप चीफ जस्टिस को डिक्टेट कर सकते हैं कि ये जजमेंट है हमारा, आपको ये देना है, तो मिलिट्री कोर्ट की क्या औकात है बिना प्रूफ के वो किसी को दे दे। यही असलियत मैं आपके सामने लाना चाहता था। इसी के साथ एक और खबर के साथ फिर हाजिर होंगे। नमस्कार, जय हिंद।